जैरो नुमाने क्या ने कुझा साथ करें जाए पपी से तिको डोपने कुछा गरें अब आगे बंद करो ये द्वानी ये डमरू की द्वानी मुझे विचलित कर रही है बंद करो ये ये डमरू की द्वानी बंद करो ये द्वानी बंद करो ये द्वानी आश्चर ये है डमरू की द्वानी और इसका भागना सब सही तो कहते हैं कि डमरू की द्वानी बूरी शक्तियों के प्रभाव को समाप कर देती है हर हर महादेव हर हर महादेव युवराज मारूति आपकी माता महारानी जी आपके लिए चिंतित होंगी चक्रासुर लोट गया है चलिए हम आपको राजभवन पहुचा देते हैं युवराज मारूति आप हम सब के लिए इतनी रात्री में यहां आये आपने धवल मुख के प्रान बचाए स्वयम को संकट में डाला आपने हमारे लिए कितना कुछ किया अब आप राजभवन लोट चलिए यदि चक्रासुर पुना आ गया तो उसका भै अभी भी समाप्त नहीं हुआ है आप सत्ते कह रहे हैं मुख्या जी चक्रासुर का भै अभी भी बना हुआ है जब तक आप सभी चक्रासुर के भैसे मुख्या नहीं हो जाते मारूती आप सब को इस संकट में छोड़कर नहीं जा सकता और चक्रासुर के भैसे आप सब तभी मुख्या हो सकते हैं जब चक्रासुर सदा के लिए समाप्त हो जाएगा और इसके लिए हमें साथ मिलकर प्रयास करना होगा तो क्या चक्रासुर की मृत्तियू संभव है? हाँ, वो भी तुम्हारे द्वारा इसके द्वारा? इसके द्वारा? यह कैसे संभव है? पहेलिया मत बुझाईये योवराज इतने भयानक असुर के मृत्तियू वो भी एक साधारन बालक के द्वारा यह कैसे संभव है? मात्र यही नहीं आप भी उसे मार सकते हैं आप भी, आप भी और आप भी मैं भी? हाँ, मुख्याजी आप भी उसे समाप्त कर सकते हैं एक ता में बहुत शक्ति होती है चक्रासूर से भी अधेक यदी हम सब मिलकर एक हो गए तो चक्रासूर का अंत भी कर सकते हैं चक्रासूर बहुत शक्तिशाली है और माया भी है किन्तू उसकी एक दुरबलता भी है आप सबने देखा था इस एक दमरू के नाच से चक्रासूर कितना विचलिता उठा था यह दमरू की ध्वनी बंद कराओ भागने के लिए विवश हो गया था यदि अने को डमरू एक साथ बजाए जाएं तो उनकी सम्मिले ध्वनी से चक्रासूर शक्ति हीन हो जाएगा फिर उसे हम सहज ही समाप्त कर सकते हैं कब तक योहीं भैबीत होकर जिरेंगे मा ने कहा था कि भै दुरबलता हुत्पन करता है और भै पर जिसने विजय पाली विजय उसी की होती है युगराज आप बहुत छोटे हैं आप नहीं समझेंगे बात भै की नहीं है मात्र इतनी सी है कि अपने से बलशाली पर वार करना स्वयम को संकट में डालना है संकट का सामना करने पर ही संकट दूर होते हैं मुख्या जी यदि हम संकट से भागेंगे तो संकट हमारा पीछा कभी नहीं छोड़ेगा हाथ पर हाथ रखने से कुछ नहीं मिलता है सफल वही होता है जो प्रयास करता है पिताश्री भी वही कहते हैं जो स्वयम की सहायता करता है भगवान भी उसी की सहायता करते है युवराज उचित कह रहे हैं कब तक हम इस प्रकार चक्रासुर से भागते रहेंगे हमें चक्रासुर का सामना करना होगा संपूर्ण शक्ति और बल के साथ मैं युवराज के साथ हूँ मैं भी युवराज के साथ हूँ मैं भी युवराज के साथ हूँ धन्य है युव्राज और धन्य है माहरानी अंजना जिने आप जैसे वीर पुत्र की माता होने का गौरब राप्थ हुआ देवेश्वर विडंबना देखिए माता और पुत्र दोनों इस बात से अनभिक्ये हैं कि दोनों ही अपने अपने स्तर से चक्रा सुर के विरुत युद्र छेड़े हुए जबकि दोनों के कारेकाव देश एक ही है चक्रा सुर के आतंक से मुक्ती कैसी विचित्र ग्रेडा है ये नियति की देवी सूर्य और दीपक में दोनों में आग्नी व्यापत है दोनों का कारे एक ही है प्रकाशित करना इसी प्रकार मारूती और अंजना वो भी एक ही कारे कर रहे है मारूती ने दिव्य शक्ति का प्रयोग किया और अंजना ने मंत्र शक्ति का प्रयोग किया दोनों को ये भी ग्याद है कि एकता में कितनी शक्ति होती है पिंतु स्वामी उन सब दिर्दोश मनुश्यों को इतना कष्ट क्यों? देवी, सब को जीवन में संगर्ष करना पड़ता है यदि बिना कोई संगर्ष करे, बिना कष्ट उठाए, सब कुछ प्राप्त हो जाए तो मनुश्य स्वार्थ और अलस्यक अदास हो जाता है उसे जीवन के मूल्यों का ग्यान ही नहीं हो पाता मनुश्य सारा जीवन इसी संगर्ष में बिता देता है कि उसके जीवन में कोई संगर्ष ना हो संगर्ष की महिमा ऐसी ही है मारूती भी एक्ता की शक्ती से चक्रासुर के विरूद संगर्ष करने के लिए सब को जोड रहे हैं आप सोयम देख लीजिए युवराज हम सब आपके साथ हैं किन्तु हमारे पास सिर्फ एक ही डमरू है अन्य डमरू नश्ट हो चुके है तो फिर आप सब और डमरू तो बना सकते हैं ना? बना तो सकते हैं युवराज किन्तु हमारे पास सामगरी नहीं है कुछ चर्म और कुछ रस्यां है लकडिया नहीं है और लकडी के बिना तो डमरू बनी नहीं सकते और यूवराज आसपास भी ऐसे कोई व्रेक्ष नहीं बचे है जिनसे हम डमरू बना सके चक्रासुन ने सब उजार दिया किन्तु मैंने एक स्थान देखा है जो अब भी सुरक्षित है गाउं से आते हुए हमने जिस नदी को पार किया था वहां के आसपास की वन्च सुरक्षित है कदाचित चक्रासुन अब तक वहां नहीं पहुँचा होगा हम वहां जाकर डमरू तयार कर सकते हैं अब विलंब कैसा शुबस्ते शीग्रम हाँ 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 जाने से समय व्यर्थ होगा आप लोग यहीं बैठकर अपना कार्या आरम कीजे लकडियोंगी व्यवस्था मैं कर दूँगा किंतु समरंड रहे सबको मिलकर एक साथ कार्य करना है जितना सीग्र हो सके हमें अधिक से अधिक डमरू का निर्मान करना है असंभाव चक्रासूर के चक्रवात में भसने के बाद भी वो वानर बालग बाहर निकल गया असंभाव है ये मुझे भी वहाँ से भागना पड़ गया कहीं ऐसा तो नहीं कि वो मेरी दुर्बलता भाब गया हो कि डमरो की नाध मुझे विचलित कर देती है ये भी हो सकता है बहुत चतुर है वो वानर बालग एवं शक्ति साली भी है वो उसने तो बिक्षा सुर्को नाई विक्षा सुर्क नहीं हो मैं एक वानर बालग से परास्त हो जाओं यदि वो मेरे सामने फिर से आ गया तसमाप्त कर दूंगा उसे अच्छा वो देव भी उसे मुझसे नहीं बचा पाएंगे जिनकी शक्ती उसके पीछे कार्य कर रही है क्या हुआ चक्रासुर्ट क्या सुच रहे हो लगता है मेरे भीतर की शक्तियां कम हो रही है इसे बढ़ाने के लिए मुझे कुछ तो अपने भीतर समेटना ही होगा उस नदी में जल भी है और उसके आस पास ब्रिक्ष भी है इतने भयानक चक्रासुर्ट को भी चक्र में डाल दिया इस छोटे से वानर बालक ने दिखने में तो वो बानर बालक मेरे देह के ही समान है पर इतने बड़े बड़े काडिया इसकी भूख इसकी भूख तो सांती नहीं हो रही है कहीं कहीं ये मुझे भी न निकल ले इस मायावी बालक के पिछे किस द्योता का हाथ है ये सुचना भी तो मुझे लंकेश रावन तक पहुचानी है मुझे यहाँ रुकना ही होगा ये तो इस नेदी का सारा जल पीजाएगा अरे ये तो नदी का सारा जल पी गया नदी का सारा जल पीने के पश्चात ये सारे व्रिक्षों को निगल गया तो डमरू बनाने के लिए लकडिया कहां से मिलेंगी क्या करूँ चक्रासूर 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 तुम तो बड़े मायावी और भयानक असूर हो ना फिर क्यों भाग निकले थे वहां से तो फिर आ गया वानर बालक किन्तो इस बार तू चक्रासूर के चक्र में जो भसा तो भस चल भसा तुम कुछ नहीं कर पाओगे अरे यह तो चक्रासूर को भी लल कार रहा है वानर बालक वानर बालक वानर बालक कहा गया वानर बालक यह वानर बालक तो पुना लुप तो गया अब तो मुझे ही इसे ढूड़ना होगा अब मैं जाकर लकडिया ले सकता हूँ यह युवराज कहा रह गए समय बीचता जा रहा है आज आएंगे युवराज लकडियां चुन्ने में समय लगता है यह रही लकडियां यह लो और लकडियां लो यह सब लकडियां लो यह लीजे और लकडियां लीजे इन सब लकडियों के डमरू बनाईए यह लो आगई लकडियां और आगई युवराज भी अब शीकरता से कारे आरम करो हमें अधिक से अधिक डमरू बनाने हैं जल्दी जल्दी हाथ चलाओ समय कमें हमारे बास शीवराज डमरू तो लगबग बनी ही गए हैं आगे की क्या योजना है हम चक्रासुर पर इनसे कैसे प्रहार करेंगे मुख्या जी अब हमें ये कार्य करना है अवान गयान गून सागर जाइक पेसदी लोग अभुचा गर जाइक अध्स आप सब समझ गए ना जी उराज हाँ समझ गए अब हमें इस रक्षा का वज की कोई आविशक्ता नहीं है ये तो चक्रासूर के लिए बहुत ही घातक है शिगर बताना होगा चक्रासूर को अब तुम नहीं बच सकते चक्रासूर